ऑस्ट्रेलियन कैप्टन पैट कमिंस ने टॉस जीता और टॉस जीत के उन्होंने बल्लेबाजी का फैसला लिया और उन्होंने कहा कि कंडीशंस अच्छी हैं बैटिंग करने के लिए, तो इस समय बैटिंग करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। वही अगर हम देखें तो टॉस जो बैटिंग सेकंड बैटिंग में ड्यू का भी फैक्टर हो सकता है, लेकिन पैट कमिंस ने उसको नकारते हुए फर्स्ट बैटिंग लिया है, क्योंकि हो सकता है कि world cup का एक प्रेशर हो। चेजिंग में world cup जैसे टूर्नामेंट्स में Chase करना बहुत आसान नहीं होता, तो इस तरीके का रिस्क ना लेते हुए पैट कमिंस ने पहले गेंदबाज पहले बल्लेबाजी का फैसला लिया है। और Team India के लिए देखना होगा कि क्या स्ट्रेटजी वो अपनाएंगे। और एक बैड न्यूज़ india के लिए सुबह अर्ली मॉर्निंग ही आई कि Shubhman Gill जो है वो नहीं खेल पाएंगे, पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन उनकी जगह ईशान किशन को मौका दिया है। तो india जो है ईशान किशन और Rohit Sharma के साथ ओपन करेगी। लेफ्ट हैंड और राइट हैंड का कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा ऊपर और नीचे, फिर हमारे पास लेफ्ट हैंडर फिर डायरेक्ट नंबर सेवन पे जडेजा मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं दो बल्लेबाज अगर हमारे पास एटलीस्ट अगर लेफ्ट हैंडर्स हैं तो कहीं ना कहीं हमें ईजिली होगी, सहूलियत होगी स्टार जैसे गेंदबाज को फेस करने में। Left hand and right hand combination हमेशा टीम के लिए बहुत वैल्यूएबल होता है। और रही बात india की, तो india किस तरीके से मैच को टैकल करेंगे अब देखने वाला होगा कि कहाँ हम आ, आ, कैसे बॉलिंग करते हैं, फर्स्ट टेन ओवर्स कैसे बुमराह और सिराज निकालते हैं, उसके बाद हमारे स्पिनर्स आएंगे और फिर डेविड वार्नर और जैसे कि स्टीव स्मिथ का रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा अच्छा है इंडियन कंडीशंस में india के अगेंस्ट ओडीआई मैचेस में। और CHENNAI में ये अभी हमने देखा कि CHENNAI में ऑस्ट्रेलिया का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, पिछले सात ओडीआई मैचेस में ऑस्ट्रेलिया ने छः मैचेस जीते हैं। वहीं india का रिकॉर्ड जो है पिछले तेरह मैचेस में india ने, पिछले चौदह मैचेस में इनफैक्ट india ने सात मैचेस जीते हैं और छः मैचेस हारे हैं। तो india के लिए कंडीशंस जो हैं अगर इतिहास देखें तो ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं फेवर में। वहीं ऑस्ट्रेलिया के लिए ये बहुत ज़्यादा एक बेहतर ग्राउंड हम कह सकते हैं कि india के लिए, ऑस्ट्रेलिया के लिए। प्लस ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा मैचेस india में खेलते हैं, खेलते आ रहे हैं, तो एक्सपीरियंस भी उनके पास भी है। इंडियन प्लेयर्स ऑब्वियसली इनके पास तो एक्सपीरियंस है ही, आईपीएल तो खेलते ही हैं, ऊपर से इंडियन कंडीशंस में ही वो उन्होंने अपना जीवन भर का cricket खेला है। तो एक बहुत अच्छा थ्रिलिंग कॉन्टेस्ट हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि पिछले चार मैचेस जो हुए हैं उनमें बहुत वन साइडेड मैचेस रहे। तो होप हो सकता है कि आज हमें world cup का आगाज़ एक तरीके से थ्रिलर मैच के साथ देखने को मिले। दो दुनिया की बेस्ट टीम्स जो हैं वो ग्राउंड पे उतरेंगी। CHENNAI का एक ऐतिहासिक मैदान, और जो कि अभी कंडीशन जो स्टेट्स बता रहे हैं कि वो ऑस्ट्रेलिया के फेवर में रहे हैं, लेकिन स्टेट्स एक अलग चीज़ होती है, क्योंकि हर डे आप दूसरी तरीके से उतरते हो, एक डिफरेंट डे होता है और उस डिफरेंट डे पे उस दिन आप किस तरीके से खेलते हैं, आपके प्लेयर्स किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, वो मायने रखता है। तो let's hope india ये मैच जीते, हम तो चाहेंगे कि india मैच जीते, दो पॉइंट्स ले और पॉइंट्स टेबल में अपनी शुरुआत करें। जय हिंद।